नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Micky min में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम BLIS जो IGNOU का कोर्स है उसको हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने काफ़ी सारे लेक्चर कवर कर दिए हैं और ये हमारा BLIS 229 का Lecture Series 4 है, जिसमें हम 30 प्लस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और ये आपका कल के एग्ज़ाम से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्लीज़ करके लास्ट तक वीडियो को देखें और सारे क्वेश्चन आप लोग अच्छे से प्रिपेयर करके जाएं। और इससे पहले जो वीडियो डल चुके हैं उनको भी अच्छे से देख लें, क्योंकि एग्ज़ाम में ये सारे क्वेश्चन आने के बहुत हाई चांसेस हैं। तो आप लोगों को वीडियोस कैसे लग रहे हैं, आप लोगों का एग्ज़ाम कैसे जा रहा है, प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें। और कोई भी दिक्कत हो वो भी आप लोग पूछ सकते हैं। तो इसके ख़त्म होने के बाद आप लोगों का 229 का जब भी ख़त्म हो रहा है उसके बाद क्या होता है कि कल से ही आप लोगों को 227 का वाइवा का लेक्चर स्टार्ट कर देंगे हम लोग। और आप लोग टेंशन ना लें, आराम से पेपर दें। तो चलिए फिर लेक्चर को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये हमारा BLIS 229 का Lecture Series 4 है। इससे पहले 3 और लेक्चर डल चुके हैं। अगर आपने वो सारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ करके आई बटन पे क्लिक करके वो सारे लेक्चर्स को आप लोग कवर कर सकते हैं। तो इसका जो फॉर्मेट रहेगा वो मल्टीपल चॉइस का फॉर्मेट रहेगा और स्पेशल लेक्चर आप लोगों का चल रहा है BLIS 229 से रिलेटेड, जो कि आपका कल एग्ज़ाम है। और ये लास्ट जो आपका वीडियो है 229 का, और इसके बाद आप लोगों का पूरा कंप्लीट हो गया है और आप लोगों का कल एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम 227 का वाइवा का प्रिपरेशन कराएंगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ इसी तरह के कंटेंट के से रिलेटेड। चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज का लेक्चर शुरू करने से पहले बता दें कि जो ये आ, हमारा 229 है, इसमें दो ही ब्लॉक थे और ये हम सेकंड ब्लॉक के आ, कुछ आ, जो यूनिट्स हैं उससे कवर कर क्वेश्चन लेके आए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्ज़ाम में आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो इसमें देखिए, पहला ब्लॉक जो था आपका लाइब्रेरी ऑटोमेशन का था, जिस पे बहुत ब्रीफ में हमने क्वेश्चन करा दिया है आप लोगों को। और जो आपका ब्लॉक सेकंड है तो वो आपका है D space and G S D L. तो इस इन इन दो चीज़ों पे ही ज़्यादातर फोकस है इसका, तो इसको हम ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल में कराएंगे।
ये डिजिटाइजेशन एंड डिजिटल लाइब्रेरी के बारे में भी बताया गया है, डिजिटल लाइब्रेरी। तो अब आप देख रहे होंगे कि जो डिजिटल लाइब्रेरी है, टाइप ऑफ लाइब्रेरी में आपने पढ़ा होगा टू टू वन में, टू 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 में और, और भी बहुत सारे जो है उन सब में भी आपने ये देखा होगा। तो ये यहाँ पे भी आता है। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों का है, what can be the full form of G S D L. ये आपका यही है जो इसमें दो चीज़ों की बात की गई है, D space N G S D L. तो आप लोगों का जो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है वो है green stone digital library. G S D L का फुल फॉर्म होता है ग्रीन स्टोन डिजिटल लाइब्रेरी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। सेकंड क्वेश्चन है green stone is an dash source multilingual software. जो ग्रीन स्टोन जो होता है वो क्या है? वो एक ओपन सोर्स है जो कि मल्टीलिंगुअल सॉफ्टवेयर में आप लोगों को प्राप्त होगा। मतलब वो सॉफ्टवेयर ऐसा है जहाँ पे आप मल्टी लैंग्वेज में आ, आप काम कर सकते हैं या वहाँ से आप इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं। तो ये कोहा की तरह ही है ग्रीन स्टोन। और आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप लोगों का थर्ड है, green stone has been produced by. तो ग्रीन स्टोन जो है वो किसने प्रोड्यूस किया? At the university of Waikato. तो ये जो है ग्रीन स्टोन ये प्रोड्यूस किया है New Zealand, New Zealand digital library project. तो ये थर्ड क्वेश्चन था आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे आगे, what can be the full form of M E T S. M E M E T S का फुल फॉर्म होता है meta data encoding and transmission standard. तो very important question exam perspective से, प्लीज़ करके सारे क्वेश्चन को नोट डाउन करते चलें। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो आप लोगों का लास्ट वाला जो पेपर 228 का जो कि आज गया है उसको आप फीडबैक ज़रूर दें। और हर बार आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं, जैसे आप लोगों का पेपर ख़त्म होता है तो आप लोग प्लीज़ करके फीडबैक ज़रूर दिया करें। जो भी आप लोग वीडियो हमारा देखते हैं उसके कमेंट बॉक्स में आप उस डेट का पेपर के बारे में बता दिया करें। अच्छा लगता है क्योंकि हमने आप लोगों का साथ इतना दिया है तो हमें भी पता चले कि किस लेवल तक आप लोगों की हेल्प हो रही है, जिससे क्या होगा हम लोगों को आगे जो आप लोगों का दिसंबर सेशन के जो स्टूडेंट आएंगे उनकी हेल्प करने में आसानी हो जाएगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा जो फिफ्थ है वो है Greenstone has dash separated interactive interface. तो इसका जो आंसर है वो है टू। ग्रीन स्टोन है वो टू सेपरेटेड इंटरैक्टिव इंटरफेस है, दो सेपरेट इंटरैक्टिव इंटरफेस है ग्रीन स्टोन का। तो वो दो कौन कौन से हैं अभी हम देखते हैं। ये देखिए, the reader interface and the librarian interface. दो तरह के इंटरफेस आपको ग्रीन स्टोन में देखने को मिलेगा। एक तो आपका रीडर जो होता है जो कि इंफॉर्मेशन वहाँ से देखता है, एक वो, और एक लाइब्रेरियन इंटरफेस होता है। तो दो अलग-अलग होते हैं। यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे बताएं तो अगर आपने कंप्यूटर जो है लाइब्रेरी का कभी यूज़ किया होगा तो वहाँ पे, अ, अ, वहाँ पे जब आप लॉगिन करते हैं, सॉरी, आप जब भी कंप्यूटर का सिस्टम खोलते हैं तो मॉनिटर जो होता है उसके स्क्रीन पे आ, दो आती है, एक स्टूडेंट, स्टूडेंट करके आता है या यूज़र करके आता है और एक लाइब्रेरियन के लिए होता है। तो उनका अलग पासवर्ड होता है और यहाँ पे यूज़र जो स्टूडेंट का होता है अलग पासवर्ड होता है। वो अलग वहाँ पे इंटरफेस देखते हैं और यहाँ पे अलग इंटरफेस देखा जाता है। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्थ था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the end user access the digital library through the dash. तो अब उसी को हम लोगों ने आगे थोड़ा एक दो क्वेश्चन और लेके आ गए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे ये बोल क्या रहा है क्वेश्चन में कि जो एंड यूज़र है जो कि एक्सेस करता है डिजिटल लाइब्रेरी को, वो कैसे करता है? Through reader interface. Reader interface के द्वारा वो ऐसा कर पाता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, the dash and is a Java based geographical user interface that make it easy to gather material for a collection. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर यहाँ पे आएगा वो है लाइब्रेरियन इंटरफेस। अब इससे पहले हमने यूज़र इंटरफेस बताया था आपको और अब हम लाइब्रेरियन इंटरफेस की बात बता रहे हैं। The librarian interface and is a Java based geographical user interface that make it easy to gather to gather material for a collection. तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें हम लाइब्रेरी इंटरफेस की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन एट है, what can be the full form of A G L S. A G L S का फुल फॉर्म होता है ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट लोकेश लोकेटर सिस्टम। तो ये हमारा क्वेश्चन एट है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नाइन पे। Dash are use to Ingest extremely prepared meta data in different form. तो क्या है जो कि हम यूज़ करते हैं जिससे हम इंजेस्ट कर सके एक्सट्रीमली प्रिपेयर्ड मेटा डेटा को, फॉर डिफरेंट नॉर्म्स। तो ये है plug in, plug in. Question number 9, question number 10 है the documents are store in the form such as. तो डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो, अ, किस किस फॉर्म में स्टोर किए जाते हैं, जैसे pdf के फॉर्म में, अ, डॉक के फॉर्म में, H T M L, X M L. तो ये सारा स्टोर करने का, अ, एक फॉर्मेट है डॉक्यूमेंट को स्टोर करने का। तो क्वेश्चन 10 था ये। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। इलेवेंथ क्वेश्चन है web page are characterise by. Web page जो है वो किस तरीके से कैरेक्टराइज किया जाता है, तो इसमें, अ, अ, है, सॉरी, अ, इसका करेक्ट, अ, सॉरी क्वेश्चन यहाँ पे है, अ, web page are created by. तो वेब पेज जो है वो किसने क्रिएट किया, तो वो किया Perl and Java, uh, sir, Servler. Perl and Java Servler ने, अ, वेब को, अ, क्रिएट किया। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे चलते हैं। What can be the full form of O A I. O A I का फुल फॉर्म होता है ओपन अचीवमेंट इनिशिएटिव। तो ये क्वेश्चन नंबर 12 था। क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं 13 पे। The Greenstone support different ways of searching collection, they can be grouped in dash main category. तो ग्रीन स्टोन जो है वो सपोर्ट करता है different ways of searching collection को, और they group, they can be grouped in two main category, और उसको हमने दो मेन कैटेगरी में डिवाइड किया है। वो दो कौन-कौन से हैं, plan search and form based search. तो ये दो हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा 14 है, what is D space. D space क्या होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। जैसे ग्रीन स्टोन था, कोहा था, वैसे ही जो डी स्पेस है वो एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे, the D space foundation was formed in. तो डी स्पेस का जो फाउंडेशन था वो कब बना था, वो बना था टू, 2007 में as a non profit organisation, जिसमें प्रॉफिट मार्जिन का मुद्दा नहीं था, उनका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे टू प्रोवाइड सपोर्ट, ताकि सपोर्ट प्रोवाइड कर, कर सके to the, uh, growing community of institution that use, use D space. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है। क्वेश्चन 16 है D space hold dash type of meta data. तो, अ, जो डी स्पेस होता है उसके अंदर कितने टाइप के मेटा डेटा होते हैं। तो क्वेश्चन 16 का करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे वो है three three type of meta data. आगे चलते हैं क्वेश्चन थ्री टाइप कौन कौन से होते हैं। पहला है डिस्क्रिप्टिव मेटा डेटा, जिसमें चीज़ों को हम डिस्क्राइब करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव मेटा डेटा, जिसमें कंट्रोल करना, मैनेज करना, ये सारी चीज़ें आती हैं एचआर वगैरह का। फिर लास्ट है स्ट्रक्चरल मेटा डेटा, जिसमें स्ट्रक्चर वाइज मेटा जो इंफॉर्मेशन है उसको हम गैदर करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, what can be the full form of S W O R D, simple web service offering repository deposit. तो ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ है। आगे चलते हैं क्वेश्चन एटीन्थ पे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज़ करके इन सारे क्वेश्चन को आप लोग एक बार गो थ्रू कर जाएं और एग्ज़ाम देने से पहले भी जब आप लोगों के पास एक दो घंटे होते हैं उससे पहले आप लोग ये सारी चीज़ों को एक बार रिवाइज ज़रूर करें। तो क्वेश्चन एटीन है, what can be the full form of S R B. S R B का फुल फॉर्म होता है स्ट्रॉन्ग रिसोर्स बुकर। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। तो अगला क्वेश्चन हमारा नाइनटीन्थ है, the functional feature of D space are. तो जो भी फंक्शनल फीचर्स होते हैं डी स्पेस के वो कौन-कौन से होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है full text search, full text search होता है इसके अंदर, आपका नेविगेशन होता है, आ, फिर आपका हो जाता है support file type, optimize for Google indexing और ओपेरा यू आर एल सपोर्ट। तो ये हमारा नाइनटीन्थ क्वेश्चन था। ये सारे इसमें आते हैं डी स्पेस, डी स्पेस के फंक्शनल फीचर में। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है हमारा twenty, scanner come in dash board price range. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है three, scanner come in three broad price range. तो वो तीन कौन से हैं यहाँ पे देखिए, लो कॉस्ट फ्लै फ्लैट बेड स्कैनर और हैंड हेल्ड सर्विसेज। फिर सेकंड है low sand sheet feeder type और लास्ट है हाई एंड प्रोफेशनल और बुक स्कैनर। तो ये तीन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट है, what can be the full form of C C D. C C D का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका होता है चेंज कपल डिवाइस। तो ये ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें जिससे बाकी स्टूडेंट की भी हेल्प हो जाए। तो आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा ट्वेंटी टू। क्वेश्चन ट्वेंटी सेकेंड है, scanning machine are generally based on C C D technology. जो स्कैनिंग मशीन होती है वो सी सी डी टेक्नोलॉजी पे बेस होती है। तो ये सेकंड है, twenty second. Question number twenty third है, what can be the full form of C I S. C I S का होता है कॉन्टैक्ट इमेज सेंसर। तो ये हमारा ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन था। ट्वेंटी फोर्थ है, what can be the full form of P M T. P M T का होता है फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, the process of distinguishing distinguishing involve capturing the physical और an algo analogue object through service like scanning. जो प्रोसेस है डिस्टिंग्विश करने का इन्वॉल्व है यहाँ पे कैप्चरिंग ऑफ फिजिकल और analogue object through device like, कौन कौन से डिवाइस के थ्रू वो सारे हम कैप्चर कर सकते हैं, तो है स्कैनर, डिजिटल कैमरा और रिकॉर्डर। तो ये ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन था। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, a dash library is popularly viewed as an electronic version of library where storage is in digital form. तो कौन से लाइब्रेरी है जो कि पॉपुलरली व्यू करी जाते हैं इलेक्ट्रॉनिक वर्जन पे और उसमें इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें होती है स्टोर इन डिजिटल फॉर्म में। तो इसका है digital library is popularly views as. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे चलते हैं। Dash views the digital library will be collection of distributed information service product will make it available and docu and consumer will find it through the uh, automated agent. तो यहाँ इसका करेक्ट आंसर आएगा यहाँ पे विल विल्सकी। विल्सकी जो है वो उन्होंने क्या बोला कि जो डिजिटल लाइब्रेरी जो होती है वो एक collection of distributed information service provide करती है, प्रोड्यूस करती है ताकि उनको अवेलेबल करा सके डॉक्यूमेंट के फॉर्म में कंज्यूमर को। और तो ये हमारा ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी एट्थ है, what can be the full form of W A I S. W A I S का फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया इंफॉर्मेशन सर्विस। तो ये ट्वेंटी एट्थ का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ है, advantages of digital library according to Hadori R Hadoti R. तो इसका करेक्ट uh, यहाँ पे सारे ही है, पढ़ देता हूँ आप लोगों के लिए। यूज़र uh, पहले क्वेश्चन जो बोल रहा है एडवांटेजेस बोल रहा है डिजिटल लाइब्रेरी के, तो user can access information everywhere, user जो है कहीं से भी इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं। The information is not necessarily located in one place, तो जो इंफॉर्मेशन है वो एक ही जगह पे नहीं स्टोर होता है। Understanding the catalogue structure is not necessary. उसके बाद है आपका cross reference to other documents speed up the work of user, full text search, protected information source. तो ये ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन था। थर्टीथ क्वेश्चन है digital library develop in in तो यहाँ पे डिजिटल लाइब्रेरी कब डेवलप हुआ था, सॉरी कहाँ डेवलप हुआ था, तो वो हुआ था यूएसए में, यूएसए में। क्वेश्चन थर्टी फर्स्ट है what can be the full form of B B L R I C. B L R I C का होता है British library research and innovation centre. तो ये थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन था और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था इस लेक्चर का। ये लेक्चर जो है आपका सेकेंड ब्लॉक से आप लोगों का है और इसी के साथ आप लोगों का टू टू नाइन का जो भी आ, जो आप लोगों के डाउट्स थे या जो भी हम लोगों को कराना था वो आपका कंप्लीट करा दिया। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपना फीडबैक आप लोग ज़रूर दिया करें। जब भी आप एग्ज़ाम दे के आते हैं तो आपको कैसा लगा, एग्ज़ाम कैसे जा रहे हैं, सारी बातें बताया करें। और ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और कोई डाउट हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।